जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव, आप सभी का स्वागत है। आज हम सभी एक सत्य घटना के ऊपर चर्चा करेंगे। यह सत्य घटना महाराष्ट्र के क्षेत्र की है, जिसमें एक व्यक्ति जो कि अपनी परेशानी को लेकर के अपने आसपास के जो सोखा ओझा जिन्हें हम लोगों के क्षेत्र में कहा जाता है, ऐसे जानकार व्यक्ति के पास गए और कैसे वहाँ पे उनका कार्य जो है वो बिगड़ना शुरू हो गया, उसके पीछे का कारण क्या था, उसके ऊपर पहले चर्चा कर लेते हैं। इस विषय को बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक में रखा जाता है। लोग शक्ति को शक्ति मानते हैं, सत्य है, लेकिन वो साधकों के निमित्त है केवल। जो सिद्धियों को प्राप्त करके जन कल्याण का कार्य करते हैं, जो अपने परिवार से एक बहुत लिमिटेशंस में साथ रहना और विषयों को करना, क्योंकि कहीं ना कहीं आप जो हो दिव्य शक्तियाँ, जो अलौकिक शक्तियाँ होती हैं, उनके संपर्क में आना और उसके पश्चात किसी प्रकार के कार्य को करना, हस्तक्षेप करना, तो उसके लिए व्यक्ति को तैयार होना चाहिए कि उधर से भी कभी आपके ऊपर काउंटर अटैक हो सकता है और फिर आपको कष्ट भी हो सकती है, परेशानी भी हो सकती है। तो जो साधक होते हैं उस प्रकार से वो ऐसे ऐसे शक्तियों को सिद्ध करते हैं जो विपरीत परिस्थितियों में उनकी रक्षण करें या उन्हें जानकारी दें कि आपके ऊपर इस प्रकार के विषय संकट जो है आने वाले हैं। लेकिन एक सामान्य गृहस्थ व्यक्ति जब इस प्रकार की साधनाओं को सिद्ध करना शुरू कर देता है, तब उसके जीवन में अनेक प्रकार की परेशानी आ जाती है, क्योंकि वो उनको लेकर के लंबे समय तक चल नहीं सकता। संबंधित साधक जो है, उनके घर में परेशानी यह मात्र आरंभ हुई थी कि रात को सोने के समय में कान में कोई बोल करके चला जाता था। ये परेशानी इतनी अधिक बढ़ गई कि परिवार के चार सदस्य थे, ये चारों कोई सो नहीं पाते थे, जहाँ नींद लगे कान में कोई बोल दे। इस समस्या को सुलझाने के लिए वो अपने पास के एक ऐसे साधक के पास गए जो कि हिंदू और इस्लामिक दोनों प्रकार की शक्तियों की पूजा किया करते थे। उन्हें इस प्रकार की सिद्धियाँ थीं। उन्होंने देखा, सुना और कहा कि आपके घर पे जो है इस इस प्रकार की शक्तियों का उपद्रव है, आपको घर पे जो है बंधन करा लेना चाहिए और इस हम आपको कुछ देंगे, उसको रोज जो है जलाना है, धुना करना है। उन्होंने कहा कि ठीक है। घर पे ये साधक गए, इन्होंने कुछ प्रक्रियाओं को किया और उसके पश्चात घर में धूना करने के लिए धुनी आदि बना करके दे दी। सुबह शाम के समय में इन्हें धूना करना था। जो मंत्र का विधान दिया था, पांच मंत्र पूर्ण दिए गए थे, पांच आहुति देनी थी। पांच में से तीन मंत्र जो थे वो हमारी सनातन संस्कृति से संबंधित थे और दो मंत्र जो थे वो इस्लामिक मंत्र थे साबर में। तो वो पूर्ण इस्लामिक ही थे, उसमें कोई भी ऐसा नहीं था कि हिंदू देवी देवताओं की बात की गई हो। तो उन्होंने जब इस विधान को शुरू किया, यह समस्या तो बिल्कुल सॉल्व हो गई पहले दिन से ही। और जब भी कोई इंस्टेंट रिलीफ मिलता है तो व्यक्ति का विश्वास तुरंत बन जाता है कि भाई हमें जब सुरक्षा मिला है, हमारी परेशानी दूर हुई है, तो इस व्यक्ति के पास सामर्थ्य है।
अब वहाँ 21 दिन का धूना करना था 21 दिन तक उन्होंने धूना किया। उसके पश्चात इनकी समस्या सॉल्व ऑलरेडी हो चुकी थी। महीना लगते लगते, यानी कि समस्या को पूर्ण होने, खत्म होने के महीना भर के बाद के लगभग में, अब इनकी जो दो बेटियाँ थीं उनमें से बड़ी बेटी के साथ कुछ ऊट पटांग हरकतें होनी शुरू हो गई, जिसमें कि रात्रि काल में सदैव वह लड़की जो थी चौदह साल की थी, उन्हें बार बार दिखाई देता कि कोई पुरुष आता है, उनके पास आकर के बैठता है। और जितनी भी गलत चीज़ें होती हैं वो सब करता है। इस प्रकार के स्वप्न, इस प्रकार का अनुभव वह कहती कि ऐसा लगता है कि हमारे साथ में सत्य में हो रहा है, नींद खुलने से कुछ नहीं रहता है। धीरे धीरे उनकी भय की मात्रा बढ़ती गई और उन्हीं व्यक्ति से ले जाकर इन्होंने दोबारा दिखाया। उन्होंने कहा, कोई ऐसा विषय नहीं है, घर तो बिल्कुल सुरक्षित है। और वो स्वयं भी कुछ मंत्र आदि का प्रयोग किए, घर पे आकर घर का बंधन किए, लेकिन यह विषय जो था यहाँ रुका नहीं। और ये समस्या बढ़ते बढ़ते ऐसी हो गई कि बच्ची रात के समय सोना ही भूल गई। नींद ना पूरा होने के कारण शरीर में अपच की बीमारी हो गई, कुछ भी खाती तो वोमिटिंग हो जाता। डॉक्टर से दिखाया जा रहा था, लेकिन अब यहाँ पर जो है यही व्यक्ति जिन्होंने देखा था, इन्होंने कह दिया कि भैया इनको जो है मानसिक कोई समस्या हो गई है, ऊपर बार तो कुछ नहीं है। अब यहाँ पर परेशानी शुरू। संबंधित विषय एक वीडियो डाले थे चैनल पर कि घर में जो है लोहबान की धुनी नहीं करना चाहिए। यही कंट्रोवर्शियल टॉपिक होता है। लोगों ने उस पर जम करके कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, प्रमाण दिए कि देवी के सब कर सकते हैं। देखिए, अकेले नहीं कर सकते हैं और सबका काट है, सबके विषयों को रखे हैं। अब उस विषय को दोहराएँगे नहीं। इन्होंने उसे सुना और बस उस एक पॉइंट को एक क्लिक करके मैसेज किए कि भैया हम ऐसा करते थे, ये समस्या ऐसे ऐसे होगी, तो क्या ये केवल कारण है? अब देखिए, जब इस पूरे केस को एनालाइज किया गया कि आखिर में पूरा विषय क्या रहा है, तो यहाँ पे जो चीज़ सामने आई वो बहुत अलग थी। यहाँ पे विषय केवल यह नहीं था कि वो लोबान की धुनी कर रहे थे इसलिए उनके घर में कोई अतिरिक्त आत्मा आ गई, कुछ वैसा हो गया, नहीं, वो नहीं था। यहाँ पर गड़बड़ ये हुआ था कि जो साधक आए थे उन्होंने इस घर की रक्षा के लिए अपनी एक इस्लामिक शक्ति जिनको उन्होंने सिद्ध किया था उसे बैठा के गए थे और उसके ही माध्यम से उस घर का बंधन भी किया था, जिसे कि बोलचाल की भाषा में लोग सैयद कहते हैं। और उसे बैठा करके गए थे। 21 दिन की उनकी पूजा देनी थी, 21 दिन का पूजा इन्होंने दे दिया और उसके पश्चात किसी कारणवश अब जो भी रहा हो उनका, उन्होंने उस शक्ति को वहीं पर कि भाई तुम यहीं रहो, यहीं पे तुम पूजन पाठ अपना लो, उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ ऐसी विद्या लगा दी कि वो फिर वापस नहीं गया। अब वो कारण जो भी रहा हो वो हमें नहीं पता। तो अब वो जो विषय है वहाँ से जब गड़बड़ी शुरू हुई है, जब उसका पूजा भी नहीं मिल रहा है और वहाँ पे वो परेशान भी हो रहा है, तो अब और जो ये धूना जला है तो इससे तो उसकी शक्ति बढ़ी है, क्योंकि उसके लिए यही था ये लास्ट के दो मंत्र उन्होंने मंत्र भेजा था, इसमें इसकी और फातिमा और इन सब की जो दुहाई लगी है, काम करो नहीं तो दूध हराम ये सब, तो इसमें तो समझ में आ रहा है कि क्या स्थिति की गई है।
तो उस लड़की के ऊपर में फिर इसका प्रकोप शुरू हुआ और सामने वाला व्यक्ति इस गलती को स्वीकार कर नहीं सकता है, इसलिए उसने कभी कहा ही नहीं कि ऐसा विषय हुआ है या ऐसा कुछ होता है। वो तो कहा कि आपके मन का वहम है, आप परेशान हो रहे हो। इसी कारणों से हम सचेत कराते हैं कि आप कहीं भी जाइए, इस प्रकार के विषय हो, उसके लिए कुछ भी हो, आपके घर पे अगर कहा जा रहा है तो बोलिए कि हम ये नहीं कर सकते, आप कीजिए, पूरे विषयों को स्पष्ट कीजिए। अब हाँ, यह भी है कि व्यक्ति जो नए होते हैं वो उनको जानकारी नहीं होती है तो दिक्कत होता है। इसमें जब प्रयोग करना था तो इसमें दो चीज़ों का प्रयोग हमने उस घर पे शुरू कराया, जो कि सबसे विशिष्टतम प्रयोग है। सदैव से कहते हैं कि कीजिए, चीज़ें तुरंत शांत होती हैं। क्योंकि यह ये जो प्रभाव पड़ना शुरू हुआ था यह भी नया नया ही था, बहुत ज़्यादा दिन कुछ नहीं हुआ था कि समस्या बहुत बड़ी हो, लेकिन हाँ अगर आदमी इसमें हाथ नहीं डाला होता तो ये दिक्कत बहुत अधिक बढ़ जाती, लड़की को समस्या होनी शुरू हो चुकी थी अब। तो यहाँ पर हमने जो प्रथम प्रयोग आरंभ करवाया वह था अपमार की लकड़ी के ऊपर में बजरंग बाण की धूना, जो कि सरसों, काली मिर्च और लाल गुंजा को मिला करके गूगल के साथ में करनी होती है। सात बार सुबह पाठ, सात बार शाम को पाठ, दोनों समय में धूना करते हुए घर में दिखाना था। इससे 20 से 25 प्रतिशत जो है लाभ प्राप्त हुआ। कारण यह था कि इन्होंने कोई बजरंग बाण की सिद्धि आदि नहीं की थी, कोई सिद्धि नहीं था इसमें। इनको बिना सिद्धि के जब यह कर रहे थे तो विषय जो था थोड़ा उतना प्रभावशाली नहीं हो पा रहा था। अब दूसरा विषय उठा, जब इसको देखने के पश्चात तो हमने कहा कि आप ऐसा करिए, जो लड़की थी उनको जयंती मंगला काली जो मंत्र है कि इस मंत्र का आप सुबह शाम एक सौ आठ, एक सौ आठ पाठ और लौंग कपूर यह आप केवल जलाइए। काली जी के मंदिर जाने की विधि विधान की तैयारी कराएं कि इस, इस प्रकार से करना शुरू कीजिए। और उसी के साथ में भगवान नरसिंह के कवच का पाठ इनके पिताजी को, तो नरसिंह कवच का पाठ सुबह शाम के समय में होता, जयंती मंगला काली से ये जाप करती और साथ ही में बजरंग बाण की धूना होना शुरू हुआ। लगभग सात दिन तक जब यह पूर्ण हुआ है तो सात आठवें दिन जो है इनका अनुभव प्रथम रहा है। ये समस्या तो कम हो गई थी, ये शरीर को छूना नहीं होता था, लेकिन दूर से ही बोलना, चिल्लाना, थोड़ा सा चींटी काट लेना, स्वप्न में इस प्रकार की चीज़ें होती थी और इससे लड़की परेशान होती थी। तो जब नरसिंह कवच का पाठ शुरू हुआ और ये सब चीज़ धीरे धीरे बढ़ाया गया, थोड़ी मात्रा बढ़ी, तब जो है उसको वहाँ से उत्पात बचना उसका जो है बंद हुआ। तत्पश्चात शुभ समय ऐसा आया जिसमें कि विशिष्टतम प्रयोग इनसे करवाए गए। वहाँ पे हवन कराने की पूरी विधि एक एक चीज़ समझाया गया, उन्होंने स्वयं से किया, क्षेत्रपाल निकारी की, फिर घर के बंधन की जयंती मंगला से ही ऋषि अर्गला के प्रथम मंत्र से आहुति आदि दे करके घर का सुरक्षा किया गया और उसी से जो है कील अभिमंत्रित करके गाड़ा गया। और आज के समय में चूंकि हम यह बिल्कुल नहीं बोल रहे हैं कि पुरानी समस्या इससे सॉल्व हो सकती है इतने सामान्य में, लेकिन इन्होंने फिर भी बहुत नए साधक होते हुए इन्होंने बहुत मेहनत किया और उसका यह देन है कि इनका परिवार अभी के समय में सुरक्षित है। आप सभी को इस अनुभव से सिर्फ यही कहना चाहते हैं कि अगर आप एक दो चीज़ को भी समर्पित होकर के सिद्ध करना शुरू कर देते हैं तो एक लिमिट के बाद दस हज़ार ग्यारह हज़ार जाप हो गया था जयंती मंगला को, उसके बाद वो तीव्रतम प्रभाव दिया। भगवती के ऊपर इनकी अगाध श्रद्धा थी, और इस साधना के माध्यम से जब इनको पहली बार स्वयं से रिलीफ मिला तो विश्वास बढ़ा कि हाँ हम भी कर सकते हैं इस विषय को, और फिर उस दुष्ट शक्ति को हटाया गया। यही चीज़ पुराने हो जाती, बहुत अधिक दिक्कत हो जाता। और यहाँ एक यह भी चीज़ थी कि वह जो साधक थे उन्होंने उसको दोबारा चलाया नहीं, यानी कि एक बार जब वह कटा तो दोबारा फिर वो प्रभाव दिया नहीं। अगर वो चालन करना शुरू कर देते तो यहाँ समस्या बनी रह सकती थी, परेशानी हो सकती थी। लेकिन उन्होंने भी कुछ नहीं किया, जो भी विषय रहा हो, और यहाँ से भी उस चीज़ को हटा दिया गया। आशा करते हैं कि सत्य घटना से आप लाभ लेंगे, विषयों को सही प्रकार से समझेंगे और अपनी परेशानी के अनुरूप अपने तपोबल को बढ़ा करके उसे सुलझाने का प्रयास करेंगे। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।